जम्मु कश्मीर सरकार्दवारा कोटा से बच्चों को वापस लाए गया जिस हर तरफ प्रिशनसा हो रही है और कटवा प्रिशासन की हर तरफ शराहना की जा रही आपको बता दे बहुत ही योजनाबत तरीके से जम्मु कश्मीर प्रिशासन ने बाहर के राज्यों में काम कर गया और पुरी जांच के बाद अपने खरों में भीचा गया लेकिन अभी देश के अलग-अलग हिस्सों में बहुत सारे लोग फसे हुए हैं जो अलग-लग माध्यम से सरकार तक अपनी जम्मु कश्मीर वापस की मांग कर रहे ऐसा ही वाक्या मेरट के भगवती कोल्ड स्टो भावनपुर पोस्ट पोस्ट स्याल डिस्टिक मेरट भगवती कोल्ड स्टोर पे यह जम्मु के बंदे हमारे हां जो लॉगड़ाउन के उसमें फसे हुए हैं इनको घर जाने के लिए सरकार की तरफ से बहुत जल्द से जल्द इनका कुछ निदान किया जाए यह भगवती कोल्ड स्टोर भावनपुर पोस्ट स्याल अभी इस टाइम पर यहां पर हैं अब इन्हें जम्मु कस्मीर डिस्टिक कठवा के लिए जाने के लिए इनके लिए कोई परमीशन जल्दी से जल्दी देने का आग्रे करें यह हमारे हाँ 24-25 बंदे जो यहां पर फसे हुए हैं इनको परमीशन नहीं मिल पा रही है अभी तक इन्हें जब से लॉकडाउन फचल रहा है जब से दो बार खुला दो बार फिर से लग गया वांगे बढ़ने के जादे चांस हैं अभी यहां पर रोगियों की संख्या ब है हमारी तो यह समस्य है सरकार से जब से हम यहां आए हो हैं कम से कम तीन मिने से यहां काम करने के लिए आये थे चालिस दिन होगे हमें यहां फसी हुए और हमारी किसी भी सरकार ने ना ही यूपी सरकार ने और ना ही हमारी जमु किश्मिर सरकार ने कोई आज तक कोई बात क कर लाए खैज तक हमारे पता है कि हम कहां हैं और बैप मिन तो हुआ परिवार भी है लो बीजो किसी के दिए चोटे चोटे बच्चे हैं और किसी बसोर्ड है उनको थे देखने बड़ता है तो क्या जाना चाहते हो आपनी गम्कुमि हिए खेट करते हैं कि हमारे कोह न काने खेट का कोई न कोई समयतान किया जा है और यह हमारे सारे बंदे खड़े हुए हैं, जो इनके साथी हैं, पचीच शब्बिस आदमी हैं यहां पर जो भगवती कोलिष्टोर भावनपुर पोस्ट स्याल, भावनपुर थाने के पास में भगवती कोलिष्टोर है, जहां पर यह सभी बंदे हैं, रुके हुए हैं स्टाइम पर. झाल